हेलो एवरीवन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध किससे है? तो देखिए जो सही उत्तर है वो है दल बदल विरोधी कानून से। तो भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का जो संबंध है वो दल बदल विरोधी कानून से है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध किससे है? सेम क्वेश्चन है। तो दसवीं अनुसूची जो है वो दल बदल कानून से है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची जो है वो उसका संबंध किससे है? सातवीं अनुसूची निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? तो देखिए सातवीं अनुसूची में किसका उल्लेख नहीं है? बैंकिंग का उल्लेख है, ठीक है, आपका जनगणना का उल्लेख है और बीमा का उल्लेख है। तो जो सातवीं अनुसूची है उसमें गैस का उल्लेख नहीं किया गया है। ठीक है, तो बैंकिंग, बीमा और जनगणना, बैंकिंग, बीमा और जनगणना संघ सूची में तथा गैस जो है राज्य सूची में है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान के संघ सूची से संबंधित नहीं है? तो कौन सा जो है संघ सूची से संबंधित नहीं है? देखिए रक्षा, रक्षा संघ सूची से है, वैदेशिक मामले भी वो भी संघ सूची से है, रेलवे भी संघ सूची से है, कृषि जो है हमारा संघ सूची से ना होके बल्कि राज्य सूची का है। ठीक है, तो देख लेते हैं रक्षा, वैदेशिक मामले और रेलवे भारतीय संविधान के तहत संघ सूची के विषय हैं, जबकि कृषि जो है राज्य सूची का विषय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य सूची में निम्न में से कौन सा है? ठीक है, राज्य सूची में कौन सा ये बताना है। तो देखिए रेलवे पुलिस जो है वो आपका राज्य सूची में है। बाकी हम शिक्षा देखें, विद्युत देखें, वन देखें तो ये जो है हमारा राज्य सूची में नहीं है। शिक्षा, विद्युत और वन, ठीक है, शिक्षा, विद्युत और वन समवर्ती सूची में है, जबकि रेलवे जो है राज्य सूची में है। तो शिक्षा पहले किसमें था? शिक्षा पहले केंद्र सूची में था, लेकिन फिर उसको जो है समवर्ती सूची में डाला गया क्योंकि दोनों के इंपॉर्टेंस के जो है मुद्दे हैं, राज्य के और केंद्र के दोनों के लिए शिक्षा इंपॉर्टेंट है। तो शिक्षा, विद्युत और वन समवर्ती सूची में है, शिक्षा, विद्युत और वन समवर्ती सूची में, जबकि रेलवे पुलिस जो है राज्य सूची में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, नेक्स्ट हमारा है निम्न में से कौन सा राज्य सूची में है? तो इसमें कौन सा राज्य सूची में देखना है, रेलवे पुलिस, तो रेलवे पुलिस राज्य सूची में, बाकी जनगणना, निगम कर और आर्थिक और सामाजिक नियोजन जो है ये जो है राज्य सूची में नहीं है। तो देखिए निगम कर और जनगणना जो है वो संघ सूची में है, निगम कर और जनगणना संघ सूची में है, रेलवे पुलिस जो है वो राज्य सूची में है और आर्थिक और सामाजिक नियोजन है वो समवर्ती सूची के विषय है। नेक्स्ट हमारा पंचायती राज विषय निम्नलिखित में से किस सूची में संबंधित है? तो पंचायती राज जो है वो आपका राज्य सूची में है। ठीक है, पंचायती राज राज्य सूची में है। संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य सूची की प्रविष्टि फाइव में, ठीक है, कहाँ पे? प्रविष्ट फाइव में जो है वो है आपका स्थानीय शासन, पंचायती राज, ये राज्य सूची का विषय है।
निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की सूची तीन समवर्ती सूची में शामिल है? तो समवर्ती सूची में कौन सा शामिल है ये बता पूछना है। तो देखिए पहला है आपका दंड प्रक्रिया, दूसरा पुलिस, तीसरा कारागार और फिर लोक व्यवस्था। तो तीसरी जो सूची समवर्ती सूची है उसमें जो है आपका दंड प्रक्रिया वो समवर्ती सूची में है, ठीक है। बाकी पुलिस, कारागार और लोक व्यवस्था ये समवर्ती में नहीं है। तो देखिए संविधान के सातवीं सातवीं अनुसूची सूची जो के अंतर्गत जो सूची तीन है जिसको समवर्ती सूची कहते हैं उसमें दंड प्रक्रिया सूची तीन में दंड दंड जो प्रक्रिया है उसकी प्रविष्टि दो के तहत जो है सम्मिलित है। जबकि पुलिस ग्राम जो है पुलिस जैसे रेलवे पुलिस और ग्राम पुलिस सहित और कारागार और लोक व्यवस्था ये सारी जो है राज्य सूची में शामिल है, ठीक है। तो एक बार देख लीजिए कौन कौन सा है, पुलिस, रेलवे पुलिस हो या ग्राम पुलिस हो और कारागार और लोक व्यवस्था ये सारी राज्य सूची में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विवाह, विवाह विच्छेद और गोद लेना, ठीक है। विवाह, विवाह विच्छेद और गोद लेना की किस सूची में है? तो विवाह और विवाह विच्छेद और गोद लेना जो है आपकी सातवीं सूची में है। कौन सी सूची में है? सातवीं सूची में है, ठीक है। देखते हैं, देखिए सातवीं सूची में जो है विवाह, विवाह विच्छेद और गोद लेना ये सातवीं सूची में तो है, लेकिन ये किसके अंतर्गत है? केंद्र में है, राज्य में है, समवर्ती सूची में है? तो जो सही उत्तर है वो तीन है। तीसरा हमारा तीसरी सूची में उपस्थित है जो समवर्ती सूची है, तो उसमें विवाह, विवाह विच्छेद और गोद लेना जो है समवर्ती सूची में है। विवाह, विवाह विच्छेद और गोद लेना संविधान की सातवीं सूची, कौन सी? संविधान की सातवीं सूची के तहत सूची नंबर तीन है ना, यानी कि समवर्ती सूची के प्रविष्ट फाइव के अंतर्गत सम्मिलित है। सरकारों द्वारा शुल्क और कर लगाने के अधिकार संबंधी किस अनुसूची में उल्लेखित, सरकार जो है जो शुल्क या कर लगाती है उसका अधिकार जो है कौन सी सूची में है? तो ये आपकी जो है सातवीं सूची में है, ठीक है। केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा कर और शुल्क के अध्याय अधिरोपण के संबंध में जो विभिन्न मदें हैं वो संविधान के सातवीं सूची के तहत उल्लिखित हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। हाँ देखिए तो नेक्स्ट हमारा है भूमि सुधार, ठीक है। भूमि सुधार के विषय के अंतर्गत है, तो कौन सा है भूमि सुधार, कौन से विषय में है? संघ में है, समवर्ती में है, राज्य में है? तो देखिए भूमि सुधार जो है वो जो है आपका राज्य सूची में है। भूमि सुधार राज्य सूची का विषय है। राज्य सूची जो है राज्य भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु नवी अनुसूची में जो है उसमें प्रावधान किए गए हैं, ठीक है। तो ये जो है कौन सा है, नवी अनुसूची में प्रावधान किए गए हैं और ये जो है भूमि सुधार राज्य की सूची का विषय है। नेक्स्ट हमारा है कोहेलो केस। जो कोहेलो केस है वो भारत के संविधान की किस अनुसूची से संबंधित है? तो वह है नौवीं अनुसूची से, ठीक है। कोहेलो केस संविधान की नौवीं अनुसूची से संबंधित है और I R Coelho, ठीक है, बनाम तमिलनाडु सरकार में न्यायालय ने नौवीं, कौन सी अनुसूची में, नौवीं अनुसूची की संवैधानिकता के संबंध में टिप्पणी की थी। उनके अनुसार नवीं सूची में उल्लेखित सभी विषय, जितनी भी विषय हैं नवीं सूची में उल्लेखित, न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत आते हैं।
और नवी सूची को प्रथम संविधान संशोधन 1951 के द्वारा संविधान में जोड़ा गया था। इसमें यह प्रावधान किया गया है कि इस अनुसूची में शामिल विषय जो हैं वो न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत नहीं आते। तो इसमें जो शामिल विषय होंगे वो न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत नहीं आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है भारत के संविधान की किस अनुसूची के अधीन, जो भारत का संविधान है उसकी किस अनुसूची के अधीन जातीय जनजा जो जनजाति है, सॉरी जाति नहीं है, भारत के संविधान के अनु, किस अनुसूची के अधीन जो जनजाति की भूमि का और खनन के लिए निजी पक्षकारों को अंतरण अकृत और शून्य घोषित किया जा सकता है, तो वो आपकी है नौवीं अनुसूची, ठीक है, नौवीं अनुसूची सही उत्तर है। तो Explanation देखते हैं। 1997 में उच्चतम न्यायालय की तीन सदस्यीय पीठ, ठीक है, उच्चतम न्यायालय की सुप्रीम कोर्ट की तीन सदस्यीय पीठ ने क्या है, समथा बनाम आंध्र प्रदेश, क्या नाम है, समथा, समथा बनाम आंध्र प्रदेश के वाद में निर्णय देते हुए कहा कि जनजातीय भूमि को, जो भी भूमि जनजातीय होंगी उन जनजातीय भूमियों को राज्य सरकार या उसकी एजेंसी द्वारा निजी खनन कंपनियों को पट्टे पर दिया जाना संविधान की पांचवी अनुसूची के तहत अकृत और शून्य घोषित होगा। ठीक है, अगर कोई भी जनजाति की भूमि है उस पर जो है कोई राज्य सरकार कोई एजेंसी को निजी खनन कंपनी को पट्टे पे अगर दे देती है तो राज्य सरकार या उसकी कोई भी एजेंसी हो, ठीक है ना, तो अगर पट्टे पे किसी जो है प्राइवेट कंपनी को दे देती है तो वो जो है क्या हो जाएगा, पांचवी अनुसूची के तहत क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा भारत के संविधान के किस अनुसूची, भारत के संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन, विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है। तो प्रशासन और जो अनुसूचित जो है आपके क्षेत्र है उनके प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध किसमें है, तो आपका है पांचवी, ठीक है, पांचवी अनुसूची में ऐसा है कि जो अनुसूचित क्षेत्र हैं उनके लिए विशेष उप जो है आपका प्रबंध है और कुछ उपबंध उनके लिए विशेष हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसी में Explanation इसका देखते हैं। संविधान की जो पांचवी अनुसूची है, ठीक है, संविधान की पांचवी अनुसूची में कौन कौन से जगह, देखिए रीजन कौन कौन से हैं ये आपका पांचवी अनुसूची में, एक बार मैं जूम आउट जूम इन, हाँ आप देखिए संविधान की पांचवी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम AMTM से भिन्न भारत के सभी जो राज्य हैं के अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण संबंधी उपबंध है। तो इनके अलावा, ठीक है ना, मिजोरम से भिन्न किसके किसके, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम से भिन्न भारत के सभी सभी जो है जो है राज्यों और अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण का उपबंध इसमें है। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध छठी अनुसूची में है। तो पांचवी अनुसूची में जो आपका असम है, मेघालय है, त्रिपुरा है, मणिपुर, उसके अलावा जितने भी अनुसूचित क्षेत्र हैं भिन्न भिन्न राज्यों में, उसमें उस वो जो है पांचवी अनुसूची में आएगा। और जो जो है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम है वो जो है उनके जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में छठी अनुसूची में है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे भारत भारत के संविधान में पांचवी अनुसूची और छठी अनुसूची के उपबंध में निम्नलिखित जो उपबंध है वो निम्नलिखित किस लिए किए गए हैं, ठीक है, किस लिए किए गए हैं? देखिए अनुसूचित जनजातियों के हितों के संरक्षण के लिए, राज्यों के बीच सीमाओं के निर्धारण के लिए, पंचायतों को शक्ति और शक्तियों और प्राधिकरणों और उत्तरदायित्वों के निर्धारण के लिए और उपरोक्त सभी। तो सारा जो सही हमारा उत्तर है वो एक है। हमने देखा कि जो जो है जनजाति हैं उनके जो है हित के लिए चीज़ें की गई थी, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा, हाँ, अब देखिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है संविधान की अनुसूची छः में से, हाँ, अनुसार संविधान की अनुसूची छः इनमें से किस राज्य में लागू नहीं होती? तो अनुसूची जो छः है वो किस में लागू नहीं होती? असम, मेघालय, त्रिपुरा और मणिपुर। तो देखिए मणिपुर में लागू नहीं होगी, ठीक है, मणिपुर में नहीं लागू होगी। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम में है ये, बल्कि मणिपुर में, मणिपुर जो है सही उत्तर नहीं है। नेक्स्ट हमारा भारतीय संविधान की छठी अनुसूची निम्नलिखित में से किस राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? किसके है? आपका बिहार, छत्तीसगढ़, गोवा बिल्कुल नहीं, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, उत्तराखंड, मणिपुर, झारखंड, नागालैंड। तो ये आपका बी हो, होना चाहिए उत्तर। कौन कौन सा है? मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। आंसर हमारा है मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो है भारतीय संविधान की छठी अनुसूची, जो छठी अनुसूची है के प्रावधान निम्नलिखित में से किस राज्य में लागू होते हैं? तो भारतीय संविधान की छठी अनुसूची, छठी अनुसूची है उसके प्रावधान निम्नलिखित में से किस राज्य में लागू होते हैं? तो ये आपके त्रिपुरा में लागू होंगे, ठीक है। सिक्किम, नागालैंड और ये सब नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो है वो क्वेश्चन है भारत जो संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची जो है, ठीक है, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो जो भारतीय संविधान है उसकी ग्यारहवीं जो अनुसूची है वो किससे संबंधित है? नगर पालिका से, केंद्र राज्य संबंध से, पंचायती राज से, भ्रष्टाचार निवारण से। किससे है? तो नगर पालिका से है या पंचायती राज से है ग्यारहवीं जो है अनुसूची। तो ये हमारा जो है सही उत्तर हमारा पंचायती राज। तो आपको पता है कि पंचायती राज से ग्यारह ग्यारहवां है और बारहवां किससे है ये भी बताना है आपको। देखिए संविधान की ग्यारहवीं जो अनुसूची है वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम 1992 के माध्यम से जोड़ी गई है। इसमें कुल 29 सब्जेक्ट हैं, 29 विषय हैं। कौन कौन से? मत्स्य उद्योग, पेयजल, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, परिवार कल्याण, महिला और बाल विकास, सार्वजनिक वितरण प्रणाली इत्यादि शामिल हैं, जिन पर पंचायतों को विधि बनाने की शक्ति दी गई है। इन पे क्या की गई है? विधि बनाने की शक्ति दी गई। भारत के संविधान की जो भारत का संविधान उसकी ग्यारहवीं जो ग्यारहवीं अनुसूची उनमें से कित, में कितने विषय हैं? तो ग्यारहवीं अनुसूची में कितने हैं? थर्ड ट्वेंटी नाइन विषय हैं, ठीक है। ग्यारहवीं अनुसूची में कितने हैं? ट्वेंटी नाइन विषय हैं, ठीक है।
और हाँ ग्यारहवीं अनुसूची में ट्वेंटी नाइन सब्जेक्ट है। नेक्स्ट एक बार हम ये भी देख लेते हैं, ग्यारहवीं ग्यारहवीं अनुसूची जो है वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम नाइनटीन नाइन्टी टू के माध्यम से जोड़ी गई है। इसमें कुल ट्वेंटी नाइन विषय हैं। जैसे विषय एक बार देख लीजिए, मत्स्य उद्योग है, पेयजल है, गरीबी उन्मूलन है, परिवार कल्याण, महिला बाल विकास, सार्वजनिक वितरण प्रणाली इत्यादि शामिल है, जिन पर पंचायतों को विधि बनाने की शक्ति दी गई। किसको दी गई है? पंचायतों को विधि बनाने की शक्ति दी गई है। ठीक है, तो भारतीय जो ये हमारा हो गया था ग्यारहवीं से ट्वेंटी नाइन सब्जेक्ट है। भारत के संविधान के प्रमुख भाग, तो नोट्स एक बार देख लेते हैं पहले हम। देखिए, भारतीय संविधान को बाईस भागों में विभाजित किया गया है। वर्तमान के में गणना की दृष्टि से पच्चीस भाग है। अगर हम जो काउंटिंग कर रहे हैं तो पच्चीस भाग हैं, बाईस भागों में जो है मूल रूप में डिवाइड किया गया था। भारतीय संविधान के प्रमुख भाग एवं इससे संबंधित प्रकार, तो देखिए भाग एक में क्या है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र। ठीक है, संघ अनुसूची और भाग में अनकंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, तो भाग एक क्या है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र। भाग दो में नागरिकता है, भाग तीन में है मौलिक अधिकार, भाग चार में है राज्य के निर्देशक तत्व, भाग चार का में है मौलिक कर्तव्य, भाग पाँच में है संघ सरकार, भाग छः में जो है आपका वो है राज्य सरकारें, भाग सात में है निरसित, भाग आठ जो है संघ राज्य क्षेत्र, भाग नौ जो है पंचायतें, भाग नौ का है नगर पालिकाएं, भाग नौ खा है सहकारी समितियां। ठीक है, नौ खा क्या है, सहकारी समितियां। और फिर जो है आपका भाग दस है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति क्षेत्र, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति क्षेत्र जो है भाग दस में है। भाग ग्यारह में है संघ और राज्यों के बीच संबंध, भाग बारह है वित्त संपत्ति संविदाएं और पाद, और हाँ वित्त संपत्ति सम, सम, वित्त संपत्ति संविदाएं और वाद, और आपका भाग तीन में है भा, भारत के राज्य क्षेत्र में भीतर राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार वाणिज्य और समागम। भाग चौदह में है संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं, भाग चौदह का में है अधिकरण, भाग पंद्रह में है निर्वाचन, भाग सोलह में है कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध। ठीक है, कुछ वर्ग हैं उनके संबंध में विशेष उपबंध। भाग सत्रह में है राजभाषा, भाग अठारह में है आपात उपबंध, भाग उन्नीस में है प्रकीर्ण या प्रकीर्ण, भाग तीस भाग बीस में है संविधान का संशोधन, भाग इक्कीस में है अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध, और भाग बाईस में है संक्षिप्त नाम, प्रारंभ हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन। ठीक है, तो ये है आपका। अब प्रश्न एक बार इसमें कुछ है वो देखते हैं। भारतीय संविधान को कितने भागों में बांटा गया है? तो हमारा है बाईस भागों में। ठीक है, भारतीय संविधान को बाईस भागों में विभक्त किया गया है। गणना की दृष्टि से इनमें वर्तमान में पच्चीस भाग हो गए हैं। नागरिकता से संबंधित संविधान सम, जो नागरिकता से संबंधित प्रावधान है संविधान के किस भाग में है? तो ये आपका भाग दो में है। तो नागरिकता से संबंधित प्रावधान संविधान के भाग दो में है। तो ये हमारा हो गया नागरिकता से संबंधित जो संविधान है वो भाग दो में है, अनुच्छेद है पाँच से ग्यारह तक। ठीक है, जो हमारा नागरिकता है वो पाँच से ग्यारह तक है। हमें क्या करना है, सुमेलित करना है। नागरिकता किसमें है, तो इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो नागरिकता जो है हमारे भाग दो में है, मौलिक अधिकार जो है भाग तीन में है, और आपका मौलिक कर्तव्य भाग चार ए बता रहा है, सॉरी सिक्स ए बता रहा है, तो ये गलत हो गया। और राज्य जो है हमारे संविधान फोर में है। तो देखिए मौलिक कर्तव्यों का जो समावेश है संविधान के भाग फोर ए के अंतर्गत किया गया है और इसमें क्या बता रहा है कि इसमें जो है सिक्स ए बता रहा है, तो सिक्स ए नहीं है, फोर ए है। ठीक है, तो आज इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं। Thank you so much for watching.